अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, फिट एंड फाइन होंगे। आज मैं बिग साइज़ का pizza बना रही हूँ, फ़र्स्ट टाइम बना रही थी। एक्चुअली बच्चे आए हुए थे तो बच्चों की फरमाइश थी कि pizza खाना है, तो मैंने कहा चलिए फिर ठीक है pizza भी बनाते हैं और आपके साथ रेसिपी भी शेयर करना थी, तो चलिए फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए तीन कप मैंने ले लिया है मैदा। आपने जो है आप अपनी फैमिली के हिसाब से भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे चूँकि बिग साइज़ का बनाना था तो यहाँ पे देखिए हम तीन कप मैदा ले लिया है। एक चम्मच फुल भर के मैंने ईस्ट इसमें ऐड किया है, एक अंडा ऐड किया है रूम टेम्परेचर पर, एक चम्मच मैंने डाल दी है चीनी की और थोड़ी सी नमक ऐड कर दी है, पिंच, थोड़ा सा पिंच ना, तो चुटकी भर ताकि टेस्ट आ जाए इसमें। और इसको कर लेना है मिक्स। अगर आप अंडा नहीं यूज़ करना चाह रहे कोई मसला नहीं है, दो से तीन चम्मच आप इसमें दही ऐड कर लें। और फिर इसमें मैं आधा कप दूध ऐड करूँगी, इससे जो है वो बहुत ही सॉफ्ट सा मज़ेदार सा और डिलीशियस सा pizza बनेगा। देखिए आधा कप मैंने दूध डाल दिया है। अब बाकी का काम जो है वो पानी के साथ करेंगे। पानी के साथ नॉर्मल डो जैसे बनाया जाता है ना, उसी तरीके से हमने इसका डो बना लेना है। तो बहुत ही मज़ेदार ये बनने वाला है। एक्चुअल में मैं फ़र्स्ट टाइम इतना बड़ा pizza बना रही हूँ, तो बहुत एक्साइटेड भी हो रही थी और बच्चे भी खुश हो रहे थे। तो देखें डो बन चुका है। अब इसको देंगे रेस्ट। थोड़ा सा ऑयल लगा लिया था, इसको डबल होने तक हम इसका वेट करेंगे और इसे कोई गर्म सी जगह पर रख देंगे ताकि जल्दी से हमारा काम हो जाए। आपने वीडियो स्किप नहीं करनी, वीडियो को देखना है। तो देखिए अब यहाँ पे चिकन के लिए मसाला रेडी करेंगे। यहाँ पे मैंने यूज़ किया है दही का, दो चम्मच मैंने ले लिए हैं दही के। आप चाहें तो यहाँ पर आप पेपरिका पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर रेड चिली भी यूज़ कर सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। थोड़ा सा मैंने ऑरिगानो इसमें डाला है, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट, मसाले जो हैं कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो देखिए थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च डाली है, थोड़े से मैंने पेपरिका पाउडर, उसकी जो है वो सिर्फ टेस्ट के लिए वो डालते हैं, मिर्ची नहीं होती इतनी। तो आप चाहें तो इस पॉइंट पे कुटी हुई मिर्च भी ऐड कर। देखें सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर आपने और भी मिर्चें डालनी है तो आप इसमें रेड चिली ऐड कर सकते हैं, क्योंकि पेपरिका जो पाउडर है वो उसका जो है उसमें मिर्चें तो होती नहीं है, वो सिर्फ टेस्ट के लिए होता है, वो पिज़्ज़े में यूज़ करते हैं। लेकिन आपके पास नहीं है तो कोई मसला नहीं है, इतना बड़ा इशू नहीं है, आप रेड चिली ही से भी काम चला सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे चिकन के पीस मैंने ऐड कर दिए हैं, बड़े पीस रखे हैं मैंने, क्योंकि मैं इसके जो है बारबेक्यू टाइप का pizza बना रही हूँ ना, तो इसके लिए फिर बड़े पीस का होना ज़रूरी है। देखिए जितनी आपको चिकन की ज़रूरत हो आप उस हिसाब से ले लें। अच्छे से जो है मसाला इसको इससे कोट कर लेंगे। बेहतर यही है कि इसको ओवरनाइट रख लें तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आएगा। लेकिन चूँकि जैसे कि मैंने आपको बताया बच्चे आए हुए हैं तो मुझे फिर जल्दी जल्दी काम करना था, तो मैंने सिर्फ इसको आधे घंटे के लिए इसको टाइम दे दिया है।
देखिए आधे घंटे के लिए इसको मैं रख देती हूँ साइड पर। और यहाँ पे देखिए अब आधे घंटे के बाद मैंने बग़ैर ऑयल के ज़रा सा भी ऑयल टच नहीं किया, एज इट इज़ चिकन निकाली है और इसको मैंने पैन में ऐड कर दिया है। मीडियम टू लो फ्लेम पे मैं इसको बनाऊंगी आराम से, तेज़ आग पे बिल्कुल भी नहीं बनानी। और पैन में जितने भी सेट आते हैं उस तरीके से अपने आप रख लें, कम ज़्यादा आते हैं तो कर लें। अब मैंने एक दो और इसमें एडजस्ट कर लिए थे, तो दोबारा से मैंने इसको कर देना है कवर। कवर करके जो है वो फिर अच्छे से जो है चिकन अंदर से भी कुक हो जाएगी। इसके अलावा स्पेशल चटनी मैंने बनाई है और वो जो है वो पिज़्ज़े के ऊपर मैं यूज़ करूँगी। धनिए पुदीने की है, इसमें इमली है, लेमन जूस है और लहसुन है। इसके अलावा ज़ीरा मैंने इसमें ऐड किया है और बहुत ज़बरदस्त वो भी चटनी मैंने बना दी है। बहुत आसान है वो तो नॉर्मली घर में बनाई जाती है, वो भी मैंने बना के रख दी थी। तो मैंने कहा चलो साथ साथ ये भी काम निपटा दूँ। एक्चुअल में आज मुझे बहुत जल्दी थी, बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा तंग कर रहे थे कि जल्दी जल्दी बनाएं, हमें जल्दी खाना है, pizza खाना है, पिज़्ज़े की रट लगाई हुई थी। तो चलें जी दोबारा से देखें, मैंने इसको कर दिया है कवर। अब यहाँ पर थोड़ी देर के बाद मैंने देखा तो फिर पानी जो है वो बिल्कुल खुश्क हो चुका था। इसको मैं बार बार जो है वो चेक कर रही थी, पानी बिल्कुल भी नहीं रहा। दही का जो पानी था वो अच्छे से जज़ब हो चुका था। तो बेसिकली मुझे इसे थोड़ा थोड़ा सा जलाना था, इतना नहीं जलाना था कि वो खाने के काबिल ना रहे, नॉर्मल जैसे होता है। तो देखिए माशाल्लाह से जो रेडी हो चुका है उसे मैं अलग साइड पे कर रही हूँ। तो बहुत ही मज़ा आ रहा था बनाने में, बहुत इंजॉय कर रही थी। अब बहुत ही ज़बरदस्त ये pizza बन, बनता है, बहुत सॉफ्ट और सबसे बेस्ट है कि आप घर पे बना रहे हैं और हेल्दी होता है। तो देखिए चिकन के पीस में कट कर रही थी और आप चाहें तो जैसे मर्ज़ी छोटे भी कर सकते हैं, बड़े भी कर सकते हैं, लेकिन मैं क्यूब शेप में इसको कट कर रही थी क्योंकि ज़ाहिर सी बात है पिज़्ज़े पे लगा रही थी तो क्यूब शेप ही कट होने थे। तो इस तरीके से देखें मैंने कट कर लिए हैं इनको। आप चाहें तो इनका साइज़ थोड़ा सा बड़ा भी रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है छोटा, लेकिन मैंने नॉर्मल रखा है। तो देखिए डो भी हमारा डबल हो चुका है माशाल्लाह से। अब बना लेंगे इसकी चपाती अच्छे से। जो इसको मैं एक दफ़ा और गूंद रही थी ताकि कोई जो अगर कसर रह गई हो तो वो भी ठीक हो जाए, अच्छे से ये आटा जो है वो सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा आटा जो है स्प्रिंकल कर दिया है और अभी हम इसकी चपाती बनाएंगे। अपने पैन के हिसाब से बनाए, राउंड शेप में बनानी है, जैसे भी बनानी है। मेरे पास रेक्टेंगल टाइप का पैन था तो उसके हिसाब से मैं जो है वो रोटी बना रही थी। थोड़ा सा मैंने ऐसे ही सेट कर लिया, आप चाहें तो उसको पैन में भी कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा बड़ा साइज़ में था तो इसलिए मुझे थोड़ा सा इसे सेट करना था यहाँ इधर ही।
तो देखिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सेट करने के बाद इसको पैन में ऐड कर दिया है। इस पर बटर पेपर लगा लिया था मैंने। रोटी जो है वो ज़्यादा पतली नहीं है, नॉर्मल है जैसे आम पिज़्ज़े की होती है। अब देखिए यहाँ पे मैं कट लगा रही थी, आप चाहें तो छुरी से लगा लें, फोक से लगा लें, जैसे भी आपको अच्छा लगता है आप उस तरीके से लगा रहे हैं, कोई मसला नहीं है। अगर ना भी लगाएं तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर लगा लें तो थोड़ा देखने में वो जो है उसकी लुक अच्छी आती है। अब देखिए कांटे के साथ जो है मैं इसमें इस पर कट लगा रही थी ताकि अच्छे से जो है वो बेक हो जाए। Pizza recipe मेरे चैनल पे अवेलेबल है, फ्री में आप देख सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप देख लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे नॉर्मल केचप मैंने ली है बाज़ार की, वो आप इस पर ऐड कर दें जितनी आपको ज़रूरत हो उस हिसाब से आप लगा सकते हैं। और इसके अलावा इस पॉइंट पे आप अच्छे से इसके ऊपर जो है केचप लगा के इसके ऊपर कुटी हुई मिर्च होती है वो भी इस पर स्प्रिंकल कर सकते हैं। ये ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैंने थोड़ी सी जो है ऐड कर दी थी इस पर। और इसके अलावा यहाँ पे मैं चीज़ ऐड कर रही हूँ, फुल भर के मैंने लगाई है और थोड़ा सा मैंने ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर दिया है। ये देखें अब यहाँ पे मैं चिकन ऐड करूँगी, इसको अच्छे से जो है फैला देंगे पूरे पिज़्ज़े के ऊपर। तो बस सेम ऐसी प्रोसेस, इसके ऊपर आप चाहें तो कॉर्न भी यूज़ कर सकते हैं, शिमला मिर्च जो आपका दिल हो करे, लेकिन मैं शिमला मिर्च ऐड नहीं कर रही, मैंने सिर्फ चिकन का बनाया है। तो देखिए ये रेडी हो चुका है और इसे पंद्रह से बीस मिनट में Oven में। और इसके अलावा इसके ऊपर मैं चटनी और pizza sauce भी आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था चटनी का, और भी मैं इसके अलावा pizza sauce भी ऐड कर रही हूँ। ऑप्शनल है, करना चाहे तो कर लें, नहीं करना चाहे तो कोई मसला नहीं है। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी, लगी तो आपने लाइक कमेंट ज़रूर करना है। तो मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।